क्या कबीर खान फिर से आ रहे हैं कोई नई कहानी लेकर क्या सलमान खान ने कर दिया है बचुरंगी भाईजान टू के लिए हां क्या फिर से मुन्नी आएंगी बचुरंगी भाईजान टू में कुछ तो पता जिन्दगी अपना पता जिन्दगी दोस्तो इस गानी को सुनके जो दिल में एक स्वीट सी फीलिंग आती है वो भूले नहीं भूली जाती आज की भाग दौर भरी जिन्दगी में हमारा मन कोई ऐसी फिल्म को देखने का करता है जो हमें कुछ प्यारे से रिष्टों से जोड़े एक पल में हसाई एक पल में रुलाई और एक पल में ऐसा एहसास करवाई कि अब क्या होगा बस लोगों के दिलों में ऐसे ही जजबाद जगाने वाली एक मूवी है जिसका नाम है बजरंगी भायजान ये मूवी एक सुन्दर विश्वास और भरोसे के नाते को जो एक छोटी बच्ची और एक बजरंग बली भक्त के बीज बन जाता है उसे दिखाती है ये मूवी सल्मान के द्वारा डिरेक्क की गई है और इसके राइटर है के वी विजयेंद्र प्रसाद बजरंगी भायजान 17 जुलाई 2015 को रिलीज हुई थी और जैसे ही सिनमा घरों में लगी इसे लोगों का इतना प्यार मिला कि वो इसे बार बार देखने थेटर जाने लगे इस मू नवाज उद्दीन सिदिकी चान नवाज का किरदान निभाए थे जिन्होंने अपनी रिपोर्टिंग स्टाल चे सबको बहुत ज़्यादा हसाया भी लेकिन आखिर में रुला भी दिया इस मूवी में और भी बड़े और नामी सितारे थे जिन्होंने इस मूवी में खुलासा मूवी के राइटर केवी विज्येंदर प्रसाद ने हाल ही में ये कहा है कि वो बजरंगी भायजान 2 की स्टोरी पर काम कर रहे हैं उनका कहना है कि वो एक परफेक्ट प्लॉट की तलाश में है जो बजरंगी भायजान को आगे लेकर जा सके ये सर्प्राइज कि ये मूवी जल्दी फैंस का दिल दोबारा जीत पाएगी और इस बार क्या स्टोरी होगी इसका मैं तो कोई भी अंदाजा नहीं लगा सकती पर यकीन मानिये बजरंगी भायजान 2 मेभी इसके पहले पार्ट की ही तरह कुछ सॉलिड और सबसे हटके होगा इस फिल्म के र कि अ कि अ कि अ